जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी weekly current affairs की क्लास पर। दोस्तों आज हम यहां पर दो हफ्ते का weekly current affairs का रिवीजन करेंगे, क्योंकि पिछले हफ्ते मैं यूट्यूब पर नहीं था कुछ दिनों तक और अनअकैडमी की पॉलिसीज की वजह से आपको पता होगा मैं एप्लीकेशन में पढ़ा रहा था। मैंने कवर कराया था लेकिन मैंने एप्लीकेशन में कवर कराया था, इसलिए मैं आपको पूरा हफ्ते का, इस हफ्ते का और पिछले हफ्ते का, दोनों हफ्ते का मैं पूरा रिवीजन कराने वाला हूं, दो हफ्ते का। तो यहां पर मैं 120 क्वेश्चन का रिवीजन कराऊंगा। जी हाँ, 120 क्वेश्चन बुलेट की तरह आप सभी के सामने आने वाले हैं, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में होंगे, बाइलिंगुअल क्लास होगी। तो कॉपी पेन लेकर के बैठ जाइए और हर प्रश्न का उत्तर आप दीजिएगा कमेंट बॉक्स पर और बताइएगा आपने 120 क्वेश्चन में कितना स्कोर किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। अब दोस्तों रहा सवाल कि हमें current affairs की PDF कहां पर मिलेगी, तो पूरी दुनिया जानती है, पूरे दुनिया जानते, यूएस के प्रेसिडेंट भी जानते हैं कि Raja Gupta current affairs Telegram channel search करने के बाद हमें PDF मिल जाती है। तो आपको PDF यहां से प्राप्त होगी। Raja Gupta current affairs Telegram channel को सर्च करना है। और देखो आप थोड़ा सा दिमाग भी लगाया करो, इतने सारे चैनल हैं, मैं उनको बंद नहीं करवा सकता हूं क्योंकि रोज बन जाते हैं, तो मैं कितना रोकूंगा, मैं पढ़ाऊंगा या फिर मैं उनको रोकूंगा। थोड़ा दिमाग लगाओ, जहां पे PDF मिलती हो, जहां पे रेगुलर मैं बात करता हूं, तो उसी ग्रुप में, उसी टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाना, ठीक है। चलो अब मेरी जो गाड़ी है स्टार्ट हो गई है, रुकने नहीं वाली है। तो पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, किस दिन राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया जाएगा? Which which day will be celebrated as national space day? तो देखिए यहां पर नेशनल स्पेस डे जो मनाया जाता है वो 23 अगस्त को मनाया जाता है। 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया जाएगा और इसकी घोषणा स्वयं मोदी जी ने की थी, क्योंकि 23 अगस्त को चंद्रयान 3 लैंड हुआ था। 23 अगस्त 2023 को क्या हुआ था, ये राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि चंद्रयान 3 की लैंडिंग हुई थी और भारत पहला ऐसा देश बना जो कि साउथ पोल पर लैंड हुआ है और 26 अगस्त को इसकी घोषणा हुई है। अगला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, चंद्रमा पर चंद्रयान 3 की लैंडिंग पॉइंट का क्या नाम रखा गया है? तो जहां पर लैंडिंग हुआ है उसका क्या नाम रखा गया है? तो इसका नाम रखा गया है शिव शक्ति पॉइंट रखा गया है। क्या नाम रखा गया है? शिव शक्ति पॉइंट इसका नाम रखा गया है।
ठीक है, 23 अगस्त को शाम छह बज के चार मिनट पर लैंडिंग हुई थी और उसी जगह पर जो साउथ पोल पर लैंडिंग हुई है तो इसका नाम रखा गया है, क्या नाम रखा गया है? शिव शक्ति पॉइंट थ्री रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में नीरज चोपड़ा जी ने कौन सा मेडल भारत को दिलाया है? Which medal has been won by Neeraj Chopra at the World Athletics Championship? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा गोल्ड मेडल दिलाया है भारत को, इन्होंने स्वर्ण पदक दिलाया है। जेवलिन थ्रोअर है, 88.17 का भाला फेंक करके इन्होंने गोल्ड मेडल दिलाया। हंगरी, हंगरी में बुडापेस्ट में यहां पर इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है। वायु गुणवत्ता पूर्व चेतावनी प्रणाली अपनाने वाला भारत का तीसरा शहर कौन सा है? Which has become the third city in India to adopt quality warning system? तो क्वालिटी एयर वार्निंग सिस्टम को यहां पर देखिए कोलकाता, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोलकाता ऐसा करने वाला भारत का तीसरा शहर बन गया है। विश्व की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार का अनावरण कहां पर किया गया? Where has world first ethanol powered car been unveiled? तो एथेनॉल से चलने वाली कार का इनॉग्रेशन नई दिल्ली में किया गया है। कहां पर किया गया है? नई दिल्ली में इसका इनॉग्रेशन किया गया है। देखिए कार का नाम है टोयोटा इनोवा हाई क्रॉस, ठीक है, ये 100% एथेनॉल फ्यूल से चलेगी। एथेनॉल कई प्रोडक्ट से जो वेजिटेटिव प्रोडक्ट है उससे बनाया जाता है, मैंने आपको बताया था। जी ट्वेंटी एक स्वास्थ्य कार्यशाला का उद्घाटन ये कहां पर किया गया? Where has G twenty health workshop been inaugurated? तो जी ट्वेंटी एक स्वास्थ्य कार्यशाला बेंगलुरु में आयोजित किया गया। कहां पर किया गया है? बेंगलुरु में इसका आयोजन किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में सेना के द्वारा तख्ता पलट कर दिया गया है? तो सेना के द्वारा तख्ता पलट कहां पर हुआ है? गैबॉन में हुआ है। कहां पर हुआ है? गैबॉन में सेना के द्वारा तख्ता पलट किया गया है। और ये गैबॉन जो है अफ्रीका में आता है। कहां पर आता है? अफ्रीका महाद्वीप में आता है। राष्ट्रपति अली बोंगो ये जीते थे और उनको हटा करके सेना ने यहां पर अपना कब्जा कर लिया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्थानीय निकाय में ओबीसी के लिए 27% आरक्षण का प्रस्ताव रखा है? Which state government has proposed 27% reservation for OBC in local bodies? तो ओबीसी के लिए आरक्षण 27%, 10% से 27% कर दिया गया गुजरात में। तो ये नगर पालिका, पंचायत, नागरिक, नगर निगम, इन जगहों पर अप्लाइड होगा। विश्व संस्कृत दिवस 2023 कब मनाया गया? तो when is World Sanskrit Day observe? तो संस्कृत डे 31 अगस्त को, संस्कृत दिवस जो है 31 अगस्त को मनाया गया है।
देखिए पाणिनि है जो कि संस्कृत के आप कह सकते हैं रचयिता है और इन्हीं की याद पर मनाया जाता है। 1969 में इसकी शुरुआत हुई है। ग्लोबल इंडिया एआई 2023 का सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ग्लोबल इंडिया एआई का जो मेजबानी है, नाम में ही लिखा हुआ है हमारे देश का नाम, और भारत इसकी मेजबानी करने वाला है। कौन करने वाला है? भारत इसकी मेजबानी करने वाला है और पहली बार करेगा, अक्टूबर में इसका होने वाला है। केंद्र सरकार ने कब से कब तक संसद का विशेष सत्र बुलाया है? How long central government called a special session of parliament. तो पार्लियामेंट का स्पेशल सेशन 18 से लेके 22 सितंबर के बीच, कब दोस्तों? 18 से लेके 22 सितंबर के बीच बुलाया जाएगा। ये सेशन 5 दिन चलेगा, इसमें 5 बैठकें होने वाली हैं। नेक्स्ट है, छठवां राष्ट्रीय पोषण महीना कब से कब तक मनाया जाएगा? तो छठवां राष्ट्रीय पोषण महीना 1 से लेके 30 सितंबर के बीच में मनाया जाएगा। 1 से लेके 30 सितंबर के बीच में मनाया जाएगा। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 का अभी आंकड़ा जारी, जारी हुआ है। इसमें सबसे पहला स्थान किस शहर ने हासिल किया है? Which city has secured the first position in clean air survey? तो सबसे स्वच्छ हवा कहाँ की है? इंदौर की है। और सबसे भारत का सबसे स्वच्छ जिला जो 6 बार से लगातार बना हुआ है वो है इंदौर। इंदौर इसमें सबसे पहले स्थान पर है। बीएचएल ने बिजली संयंत्रों में किस गैस के उत्सर्जन को रोकने के लिए भारत का पहला उत्प्रेरक सेट बनाया है? तो ये है नाइट्रोजन ऑक्साइड। क्या है? Nitrogen oxide. नेक्स्ट क्वेश्चन, अभ्यास ब्राइट स्टार 23 का आयोजन किस देश में हुआ है? तो अभ्यास ब्राइट स्टार का आयोजन इजिप्ट में हुआ है। कहां पर हुआ है? मिस्र में अभ्यास ब्राइट स्टार 23 का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट है, एमरसन मनागांगवा किस देश के वापस से राष्ट्रपति बने हैं? तो एमरसन मनागांगवा ये जिम्बाब्वे के वापस से राष्ट्रपति बने हैं, जिम्बाब्वे के वापस से प्रेसिडेंट बने हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी द्वारा किसके शताब्दी वर्ष पर स्मारक सिक्का जारी किया गया है? तो जो स्मारक सिक्का जारी किया गया है एनटी रामा राव जी की याद पर, एनटी रामा राव जी की याद पर स्मारक सिक्का जारी किया गया है। डॉक्टर सोनाली घोष किस राष्ट्रीय उद्यान की पहली महिला फील्ड निर्देशक बनी है? तो डॉक्टर सोनाली घोष जो है किस राष्ट्रीय उद्यान की? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान की पहली महिला फील्ड निर्देशक बनी है। यहां पर आप देख पा रहे सोनाली घोष को, जो 1 सितंबर से काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान की कमान संभालने वाली है। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के भद्रवा राजपा और रामबन सुलाई शहद को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की भद्रवा राजमा और रामबन सुलाई शहद को जीआई टैग दिया गया है।
वित्त उद्योग विकास परिषद, जिसे हम एफआईडीसी भी कहते हैं, इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? फाइनेंस इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो बनाया गया है उमेश रेवनकर को बनाया गया है। किसे बनाया गया है? उमेश रेवनकर को बनाया गया है। इनका कार्यकाल दो साल के लिए होने वाला है। किस राज्य के चोकुवा चावल को जीआई टैग दिया गया है? तो किस राज्य का है चोकुवा चावल? असम राज्य का है चोकुवा चावल, जिसे अभी जीआई टैग दिया गया है। कहाँ का है? असम राज्य का। इसे दूसरे नाम से जाना जाता है, इसे मैजिक राइस भी कहा जाता है। डैनियल मैकगाहे अंतरराष्ट्रीय मैच खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी, इनका संबंध किस देश से है? तो डेनियल मैकगाहे कनाडा देश के हैं। कहाँ के हैं? She belongs from Canada और ये पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये पहली महिला ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी है और कनाडा के लिए खेलेंगे, ठीक है। ज्यूरिख डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल भारत को दिलाया है? Which medal has been won by Neeraj Chopra in the Zurich Diamond League? तो ज्यूरिख डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा सिल्वर मेडल हासिल किए हैं। इस बार थोड़ा सा चूक गए, वरना गोल्ड मेडल इनको मिलता, ठीक है। तो नीरज चोपड़ा ने ज्यूरिख में कौन सा मेडल जीता है? दूसरे स्थान पर रहे और इस बार इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। कौन सा मेडल जीता है? सिल्वर मेडल जीता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में एक देश एक चुनाव पर कमेटी का गठन किया है? तो दोस्तों एक देश में एक चुनाव होगा, इस कमेटी का गठन किया गया है। रामनाथ कोविंद जी को अध्यक्ष बनाया जाएगा, जो कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे, ठीक है, ये है अध्यक्ष। हाल ही में किस राज्य ने 1000 मिलीलीटर से कम प्लास्टिक की पानी की बोतल पर प्रतिबंध लागू कर दिया है? Which state has implemented a ban on plastic water bottles less than 1000 ml? तो ऐसा करने वाला असम राज्य है। कौन सा राज्य है? ये असम राज्य है, ये काम करने वाला। टेली लॉ 2.0 कार्यक्रम को हाल ही में किसने लॉन्च किया है? Who has launched the tele law 2.0 कार्यक्रम प्रोग्राम? तो दोस्तों इसको लॉन्च किया है भारत के कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल जी ने। भारत के लॉ मिनिस्टर है अर्जुन राम मेघवाल और इन्होंने इस कार्यक्रम को लॉन्च किया है। किस देश ने अपना सबसे पहला कर्नाटक सांस्कृतिक उत्सव आयोजित किया है? Which country has hosted its first Carnatic cultural festival? तो दोस्तों ऐसा श्रीलंका ने किया है। किसने किया है? श्रीलंका ने पहला कर्नाटक सांस्कृतिक उत्सव की मेजबानी की है। इंडियन ऑयल के द्वारा किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? Who has been appointed as the brand ambassador of Indian Oil? तो इंडियन ऑयल के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए संजीव कपूर। कौन बनाए गए हैं? संजीव कपूर बनाए गए हैं। आपने इनको, ये शेफ हैं, बहुत ही फेमस शेफ हैं और इन्हें इंडियन ऑयल का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है। हाल ही में मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? तो मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब प्रियन सेन ने जीता है। किसने जीता है? प्रियन सेन ने जीता है। किसी बच्चे ने कमेंट बॉक्स पे कमेंट किया, सर आप जो है बता रहे हो कि मिस अर्थ इंडिया जो है प्रियन सेन नहीं, नंदिनी गुप्ता है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। She is a Miss India और ये है मिस अर्थ इंडिया, दोनों में अंतर है। मिस अर्थ इंडिया अलग होता है और मिस इंडिया अलग होता है, ठीक है। और ये किस राज्य से बिलोंग करती है? राजस्थान राज्य से बिलोंग करती हैं। हाल ही में किस राज्य में ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की जाएगी? तो किस राज्य में ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की जाएगी? उत्तर प्रदेश में ट्रैफिक कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की जाएगी। यहां से पूरा ट्रैफिक को मैनेज किया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बार कमेंट बॉक्स से बता दीजिए how all students are feeling now. Bamali Sharma, Palak, Seema Shukla, Rajat Sharma, कैसा लग रहा है आप लोगों को दोस्तों? मजा आ रहा है कि नहीं? पक्का वाला? चलो आगे देखते हैं, किस राज्य में चार नए जिलों का पुनर्गठन किया गया? In which state four new district have been reorganised. तो यहां पर असम राज्य में चार नए जिलों का पुनर्गठन किया गया है और चार नए जिले हैं होजाई, विश्वनाथ, तामुलपुर और बजाली। किस राज्य सरकार ने खिलाड़ियों की सहायता के लिए जर्मनी की फुटबॉल लीग के साथ साझेदारी की है? तो ये राज्य है दोस्तों महाराष्ट्र राज्य। कौन सा राज्य है ये? महाराष्ट्र राज्य है, जिसने खिलाड़ियों की सहायता के लिए जर्मनी की फुटबॉल लीग के साथ साझेदारी की है। मेजर ध्यानचंद म्यूजियम, इसे हम हॉकी म्यूजियम भी कहते हैं, ये कहां पर स्थापित किया गया है? तो हॉकी म्यूजियम झांसी में, कहां पर? यूपी में, झांसी में इसकी स्थापना की गई है और यहां पर इसका अनावरण यूपी के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। ये देश का पहला ऐसा म्यूजियम होगा। हाल ही में रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Who has become the new chairman of railway board? तो न्यू चेयरमैन रेलवे बोर्ड के कौन बने हैं? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। तो देखिए रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन किसे घोषित किया गया है? ये है जया वर्मा सिन्हा। अनिल कुमार लाहोटी का स्थान लेंगे जया वर्मा सिन्हा। रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बने हैं Jaya Verma Sinha. Very very important question. किस भारतीय को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो रमन मैग्सेसे पुरस्कार से आर रवि कन्नन जी को सम्मानित किया गया है। 1957 में रमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत की गई है। फिलीपींस के राष्ट्रपति थे रमन मैग्सेसे और उन्हीं की याद पर रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। यहां पर आप देख पा रहे हैं आर रवि कन्नन को, जो कि भारतीय ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, ये कैंसर विशेषज्ञ हैं। भारत की पहली स्वदेशी रूप से डेवलप की गई परमाणु ऊर्जा संयंत्र इकाई पूरी क्षमता से कहां पर चालू की गई है? तो दोस्तों इसकी शुरुआत गुजरात राज्य में की गई है। कहां पर की गई है? गुजरात राज्य में, और इसका नाम है काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र।
नेक्स्ट है, इसरो के द्वारा आदित्य एल वन मिशन को कब लॉन्च किया जाएगा? When will Aditya L one mission be launched by ISRO? तो इसरो के द्वारा आदित्य एल वन मिशन को सितंबर, 2 सितंबर को लॉन्च किया गया और इस पर मैंने पूरा कंप्लीट वीडियो बनाया है। पहले मैंने इसका एनालिसिस किया, पूरा न्यूज एनालिसिस, फिर मैंने आपको 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दिए हैं, एक शॉर्ट्स वीडियो भी बनाया है। कल पूरा दिन मैं आदित्य एल वन के साथ था। तो आदित्य एल वन आप यहाँ पर देख सकते हैं, 2 सितंबर को लॉन्च हुआ ग्यारह बज के पचास मिनट पर श्री हरिकोटा सतीश धवन स्पेस सेंटर से। आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा तो आप अभी जाकर के देख लीजिएगा, आपका उस टॉपिक से रिलेटेड पूरा सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। Drunk on love the life vision and songs of Kabir, इस पुस्तक को किसने लिखा है? Who has wrote the book Drunk on Love the life vision and songs of Kabir? तो दोस्तों इसे लिखा है विपुल रिखी ने। किसने लिखा है? विपुल रिखी ने इस पुस्तक को लिखा है। किस राज्य सरकार ने महिलाओं की सरकारी नौकरी में 35% आरक्षण देने का फैसला किया है? तो ये फैसला मध्य प्रदेश सरकार ने किया है कि जो है महिलाओं को 35% आरक्षण दिया जाएगा सरकारी नौकरियों में। भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? When is National Sports Day of India celebrated? Major Dhyanchand ji की याद पर हर साल 29 अगस्त को, 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी दिए जाते हैं। और मेजर ध्यानचंद जी की याद पर हॉकी के जो जादूगर कहे जाते हैं, 2012 से हम राष्ट्रीय खेल दिवस मना रहे हैं। साल 2023 का पहला यूनिकॉर्न स्टार्टअप कौन सा बना है? Who has become India's first unicorn startup of year 2023? तो 2023 का जेप्टो दोस्तों, यहां पर इसका राइट आंसर क्या होगा? जेप्टो। जेप्टो भारत का पहला यूनिकॉर्न स्टार्टअप बना है। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा, what is the meaning of unicorn? तो यूनिकॉर्न वो कंपनी होती है जिसका वैल्यूएशन कितना हो जाता है? वन बिलियन डॉलर, आप यूं कहें 8000 करोड़ से ज्यादा हो जाता है, उससे हम कहते हैं, क्या बोलते हैं? यूनिकॉर्न बोलते हैं। और जेप्टो एक प्रकार सा ऑनलाइन डिलीवरी, ग्रोसरी डिलीवरी वाला कंपनी है, ठीक है। फीफा के द्वारा किस देश के फुटबॉल महासंघ से प्रतिबंध हटाया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा श्रीलंका। श्रीलंका पर प्रतिबंध लगा हुआ था, उस प्रतिबंध को अभी हटा दिया गया है, फीफा ने इस प्रतिबंध को हटाया है। नेक्स्ट है, प्रज्ञान रोवर पर लगा एल आई बी एस उपकरण ने चंद्रमा की सतह पर किन तत्वों की खोज की है? तो मैंने आपको बताया था ये चंद्रयान 3 का ही पार्ट है और इसमें हमने क्या-क्या डिस्कवर किया है। हमने यहाँ पर aluminium, sulphur, manganese, calcium, iron, chromium, titanium, silicon, oxygen, इन सभी तत्वों की खोज यहाँ पर की गई है।
ओके, नेक्स्ट है, नागरिक उड्डयन में सहयोग बढ़ाने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो नागरिक उड्डयन में सहयोग बढ़ाने के लिए भारत ने न्यूजीलैंड के साथ सहयोग पर समझौता किया है। नेक्स्ट है, किस राज्य में महिलाओं के लिए गुलाबी शौचालय स्थापित किए जाएंगे? तो महिलाओं के लिए यहां पर पिंक टॉयलेट सेटअप किए जाएंगे। ये त्रिपुरा राज्य में कहां पर? त्रिपुरा राज्य में स्थापित किए जाएंगे। एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2023 का खिताब हाल ही में किसे प्राप्त हुआ है? Who has won the entrepreneur of the year 2023 title? तो 2023 का एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर का जो टाइटल है मनोज बुबना को मिला है। किसे मिला है? मनोज बुबना को प्राप्त हुआ है। पत्र सूचना कार्यालय जिसे हम बोलते हैं प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, इसके प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो पीआईबी के प्रधान महानिदेशक अभी चेंज हो गए हैं और ये बने मनीष देसाई। कौन बने हैं? मनीष देसाई बने हैं। राजेश मल्होत्रा का स्थान लेंगे मनीष देसाई। कौन है? मनीष देसाई। भारत का नया जो युद्धपोत था महेंद्रगिरी, इसको कहां पे लॉन्च किया गया? भारत के नए युद्धपोत महेंद्रगिरी को लॉन्च किया गया है मुंबई में। कहां पर लॉन्च किया गया है? मुंबई में। भारत के नए युद्धपोत महेंद्रगिरी को लॉन्च किया गया मुंबई में। मुंबई में Mazagon dock ship builders limited के द्वारा इसे बनाया गया, इसे तैयार किया गया। इन्फोसिस ने किस महिला टेनिस खिलाड़ी को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इन्फोसिस ने किस महिला खिलाड़ी को? ईगा स्वीटेक को बनाया है, जो कि पोलैंड की प्लेयर है। देखिए मेल कैटेगरी में राफेल नडाल को बनाया है, जो कि स्पेन के प्लेयर हैं। महिला और पुरुष दोनों को चुना है, ठीक है। अगला प्रश्न रहा, जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक कहां पर शुरू हुई है? Where has G twenty culture ministers meeting started? तो जी ट्वेंटी के यहां पर देखिए बनारस में, बनारस में ये बैठक स्टार्ट हुई है, ये मीटिंग स्टार्ट हुई है। जी ट्वेंटी के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकारों की दूसरी बैठक कहां पर शुरू हुई है? तो ये कहां पर शुरू हुई है? गांधीनगर में शुरू हुई है। कहां पर? गांधीनगर में ये शुरुआत की गई है। अंतरराष्ट्रीय दृष्टिबाधित विश्व खेल दिवस, विश्व खेल 2023 में महिला क्रिकेट का गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो महिला क्रिकेट का गोल्ड मेडल भारत ने जीता है। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हरा करके ये ब्लाइंड जो विश्व कप था महिलाओं के लिए समर्पित था, इसे जीत लिया है। पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग की नई प्रभारी कौन बनी है? Who has become the new in charge of Indian High Commission in Pakistan? तो इंडियन हाई कमीशन पाकिस्तान में गीतिका श्रीवास्तव, इसका राइट आंसर हो जाएगा। गीतिका श्रीवास्तव पाकिस्तान में भारतीय उच्चायोग की नई प्रभारी बनी है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने इन्हें इस्लामाबाद पाकिस्तान में प्रभारी घोषित किया है। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? When is National Small Industries Day celebrated? तो नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज डे कब मनाया जाता है? 30 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 30 अगस्त को मनाया जाता है।
अमेरिका ने किस राज्य में जाति विरोधी भेदभाव विधेयक पारित किया है? Which state of US has passed the anti caste discrimination bill? तो anti caste discrimination bill California में पास किया गया। कहां पर? कैलिफोर्निया में यह विधेयक पास किया गया है। डच ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? तो डच ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब मैक्स वेरस्टेपन ने जीता है। किसने जीता है? मैक्स वेरस्टेपन ने डच ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब जीता है। रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं, नीदरलैंड से हैं। किस देश को बिलोंग करते हैं? नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं। नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में उत्कला हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो उत्कला हवाई अड्डा ओडिशा राज्य में है। कहां पर है? ओडिशा राज्य में है उत्कला हवाई अड्डा। किस राज्य में गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की गई है? तो गृह लक्ष्मी योजना ये कर्नाटक राज्य में स्टार्ट की गई है। कहां पर? कर्नाटक राज्य में स्टार्ट की गई गृह लक्ष्मी योजना। इसका उद्देश्य महिलाओं को सशक्त बनाना और घर की मुखिया को मजबूत बनाना। स्वतंत्र भारत के जो पहले वित्त मंत्री हैं आर के शनमुगम चेट्टी, इनकी प्रतिमा का अनावरण कहां पर किया गया? तो इनकी प्रतिमा का अनावरण कोयम्बटूर में किया गया, जो कि तमिलनाडु में है। कहां पर है? कोयम्बटूर तमिलनाडु में इनकी प्रतिमा का अनावरण किया गया। अमेरिका के किस राज्य में अक्टूबर को हिंदू विरासत महीना घोषित किया गया है? तो अमेरिका के किस राज्य में? जॉर्जिया राज्य में। कहां पर? जॉर्जिया राज्य में हिंदू विरासत माह घोषित किया गया है। तो नेहा कुमारी कैसे हैं आप? रजत शर्मा, प्रियंका, जूही सिंह, अभिषेक कश्यप, लिपिका, पलक, अंशिका, सीमा शुक्ला और राज भाई, तो कैसा लग रहा है आप सभी को? How is the जोश? How is the जोश गाइस? मजा आ रहा है पढ़ने में कि नहीं? चलो आगे बढ़े। साठ क्वेश्चन हो गए, साठ क्वेश्चन और बचे हैं, सिक्सटी क्वेश्चन और बचे हुए हैं। चलिए आगे बढ़े। ओके चलो नेक्स्ट है वीमेंस फीफा वर्ल्ड कप 2023 का खिताब हाल ही में किसने जीता है? Who has won women's FIFA World Cup 2023 title? तो स्पेन ने जीता है वीमेंस फीफा वर्ल्ड कप 2023 का खिताब। किसने जीता है? स्पेन ने जीता है। स्पेन ने इंग्लैंड को हरा करके वीमेंस फीफा वर्ल्ड कप को जीत लिया है। लूना 25 किस देश का मिशन था जो चंद्रमा पर क्रैश हो गया, फुस हो गया? देखिए रशिया का था और रशिया ने सोचा कि हम जल्दी से चंद्रयान थ्री से पहले लैंडिंग करा देंगे, तो फिर क्रैश हो गया, जल्दबाजी में स्वाहा। ठीक है, नेक्स्ट है किस राज्य को प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र घोषित किया गया है? तो जो प्राकृतिक आपदा प्रभावित क्षेत्र है, राज्य है, हिमाचल प्रदेश को घोषित किया गया है। भारी बारिश के कारण यहाँ की जो मानव जीवन है, संपत्ति है, सब कुछ प्रभावित हो गई है।
विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? When is World Senior Citizens Day observe? तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस मनाया जाता है 21 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 अगस्त को मनाया जाता है। आमतौर पर लोग बोलते हैं 21 अगस्त को लोग जवान होते हैं, ऐसा आप याद रखें 21 इयर्स में, लेकिन आज तो लोग बूढ़े हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 2023 किस देश में हुआ है? तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन साउथ अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में हुआ। कहां पर? 22 से लेकर 24 अगस्त के बीच में हुआ है। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा कहां पर मंदिर संग्रहालय बनाया जाएगा? Where will the temple museum be built by Uttar Pradesh government? तो कहां पर बनाया जाएगा? अयोध्या में बनाया जाएगा। कहां पर बनाया जाएगा? अयोध्या में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने भारतीय मंदिरों की स्थापत्य विरासत और वैज्ञानिक पहलुओं को प्रदर्शित करने के लिए यहां पर मंदिर संग्रहालय बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला कंट्री कौन सा है? सभी एक बार जय हिंद लिखिएगा। भारत पहला देश है जिसने दक्षिणी ध्रुव पर लैंड किया है और ये चंद्रयान थ्री मिशन की मदद से। राष्ट्रीय हरित अधिकरण, जिसे आप नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल बोलते हैं, इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एनजीटी के नए अध्यक्ष बने हैं प्रकाश श्रीवास्तव। कौन बने हैं? प्रकाश श्रीवास्तव बने हैं। ब्रिक्स में कितने नए देश शामिल हुए हैं? How many new countries have joined BRICS? तो ब्रिक्स में छह देश इसमें शामिल हुए हैं। ब्रिक्स में कितने देश शामिल हुए हैं? छह नए देश शामिल हुए हैं। यहां पर अर्जेंटीना, सऊदी अरब, यूएई, मिस्र, इथोपिया और ईरान, इन छह नए देशों को शामिल किया गया है। हाल ही में चेस वर्ल्ड कप हुआ था 2023 का, इसमें किसने खिताब को जीत लिया है? तो दोस्तों आर प्रज्ञान आनंद ने तो प्रयास बहुत अच्छा किया, केवल 18 साल के हैं और लेकिन ये हार गए। मैग्नस कार्लसन विजेता बने। किस, कौन बना? मैग्नस कार्लसन विजेता बने हैं, जो कि किस देश के प्लेयर है कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। तो मैग्नस कार्लसन ने रमेश बाबू प्रज्ञान आनंद को हरा दिया है और यहां पर वो विजेता बन गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते दोस्तों, महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? When is women's equality day celebrated? तो वीमेंस इक्वालिटी डे 26 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 26 अगस्त को मनाया जाता है। इंडियन पंप मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन चुने गए? Who has been elected as the president of Indian Pump Manufacturer Association? तो देखिए इनका नाम है केवी कार्तिक। क्या नाम है इनका? केवी कार्तिक नाम है, जो इंडियन पंप मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के अध्यक्ष चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली हाइड्रोजन बस कहां पर शुरू होगी? Where will India's first hydrogen bus will be started? तो सबसे पहली हाइड्रोजन बस लेह में शुरू होगी। कहां पर? लेह में शुरू होगी।
भारत में जनधन खातों की संख्या लगभग कितनी हो गई है? तो भारत में जनधन खातों की संख्या 50 करोड़ हो गई है। 2014 में जनधन ये में के जो फाइनेंशियल इंक्लूजन से रिलेटेड स्कीम है स्टार्ट की गई थी और फिर बहुत तेजी से रफ्तार पकड़ा, इसमें ज्यादातर संख्या महिलाओं की है। तूफान हिलेरी ने अमेरिका के किस राज्य में तबाही मचा दी है? तो तूफान हिलेरी ने अमेरिका के कैलिफोर्निया स्टेट पर तबाही मचाई है। ये तूफान हिलेरी आप यहां पर देख पा रहे हैं। नेक्स्ट है, पहला उद्योग रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? तो पहला उद्योग रत्न पुरस्कार रतन टाटा जी को दिया गया। किसे दिया गया है? रतन टाटा जी को पहला उद्योग रत्न पुरस्कार मिला है। चुनाव आयोग के द्वारा किसे नेशनल आइकॉन बनाया गया है? Who has been made national icon by election commission? तो नेशनल इलेक्शन कमीशन ने सचिन तेंदुलकर को वोटर्स में अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए यहां पर सचिन तेंदुलकर को नेशनल आइकॉन बनाया है। गुजरात का पहला मल्टीपर्पज हॉस्पिटलिटी और कन्वेंशन सेंटर ये कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो इसकी स्थापना सूरत में की जाएगी। कहां पर की जाएगी? सूरत पे इसकी स्थापना की जाएगी। इसका नाम है द वर्ल्ड. श्रेथा थाविसिन किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? Srettha Thavisin has become the prime minister of which country? तो ये थाईलैंड के, यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये थाईलैंड के प्रधानमंत्री बने हैं। यहां पर थाई राजा महा वाजिरो लोंगकोन ने श्रेथा थाविसिन को देश का नया प्रधानमंत्री बनाया है। धौलपुर करोल रिजर्व किस राज्य में है जिसे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी प्राप्त हुई है? तो ये राजस्थान राज्य में है और राजस्थान राज्य का ये पांचवा टाइगर रिजर्व बनने वाला है। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा किस देश की सदस्यता को अभी रद्द कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया है? तो यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा भारत की सदस्यता को अभी रद्द किया गया है, समाप्त किया गया है। मेरा बिल मेरा अधिकार प्रोत्साहन योजना केंद्र सरकार के द्वारा कब से शुरू की जाएगी? तो मेरा बिल मेरा अधिकार योजना 1 सितंबर 2023 से इसकी शुरुआत की जाएगी, 1 सितंबर 2023 से। श्री हनुमान लोक का उद्घाटन एमपी में कहां पर किया गया है? वेयर है Shri Hanuman Lok been inaugurated in Madhya Pradesh? तो मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा में जिस प्रकार से महाकाल लोक का तर्ज, महाकाल के तर्ज पर उद्घाटन किया गया, उसी प्रकार से हनुमान लोक का भी उद्घाटन मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा में किया गया। छिंदवाड़ा एमपी का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है एरिया वाइज। पीएम मोदी को किस देश का दूसरा सर्वोच्च सम्मान प्राप्त हुआ है? PM Modi has received which country second highest honour? तो देखिए ग्रीस के द्वारा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्रीस के द्वारा इन्हें दूसरा सर्वोच्च सम्मान दिया गया है। राष्ट्रीय सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? When is national Sadbhavana Diwas celebrated? तो सद्भावना दिवस मनाया जाता है 20 अगस्त को। राजीव गांधी जी की याद पर 20 अगस्त को राष्ट्रीय सद्भावना दिवस मनाया जाता है।
बटर फेस्टिवल किस राज्य में हाल ही में संपन्न हुआ है? तो बटर फेस्टिवल उत्तराखंड राज्य में संपन्न हुआ। इसमें बटर से होली खेली जाती है, बटर लगाए जाते हैं गालों में, ना कि यहाँ पर गुलाल का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर आप बटर फेस्टिवल देख पा रहे हैं जिसमें पुरुष महिलाओं को, महिलाएं पुरुष को और एक दूसरे को ये क्या करते हैं, गुलाल की जगह बटर लगाते हैं, मक्खन लगाते हैं, ठीक है। बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? Who has become the brand ambassador of BPCL? तो बीपीसीएल के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं राहुल द्रविड़। कौन बने हैं? राहुल द्रविड़ बने हैं बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर। पीआर शेषाद्री को किस बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बनाया गया है? तो पीआर शेषाद्री को साउथ इंडियन बैंक का यहां पर मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमी अवार्ड 2023 में जूरी मेंबर कौन बने हैं? Who has become a jury member at Emmy Awards? तो एमी अवार्ड्स में जूरी मेंबर राधिका मदान को बनाया गया है। किसे बनाया गया है? राधिका मदान को बनाया गया है। तो कैसे हैं अभिषेक कुमार, स्वाति धाकड़, विकेश दास, अंजलि निषाद, मेगाट्रॉन, कैसे हैं आप सभी? अभी 40 क्वेश्चंस और बचे हुए हैं हमारा, फिर यहां पर सेशन खत्म हो जाएगा। देखो हमने 32 मिनट में 90 क्वेश्चन कर दिए। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। किस शहर में हिस्टोरिक इंडिया क्लब को बंद करने की घोषणा की गई है? तो जो हिस्टोरिक इंडिया क्लब है ये लंदन में है। कहां पर है? लंदन में है, जिसको बंद करने की घोषणा की गई है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका में उत्पादन शुरू करने वाली पहली भारतीय इलेक्ट्रिकल व्हीकल कंपनी कौन सी बनी है? तो इसका नाम है वन इलेक्ट्रिक। क्या नाम है इसका? वन इलेक्ट्रिक नाम है, ठीक है। नेक्स्ट है, बोलीविया में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया? तो बोलीविया में भारत का नेक्स्ट एम्बेसडर बनाया गया है विश्वास विदु शपकाल को। किससे बनाया गया है? विश्वास विदु शपकाल को। श्री राधाकृष्ण राव का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? Shri Radhakrishna Rao has passed away, who was he? तो he was a mathematician, he was गणितज्ञ, ठीक है, जिनका निधन हो गया है। भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसे हम एआई बोलते हैं, एआई स्कूल का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य में किया गया है? तो इसका उद्घाटन केरल राज्य में किया गया। कहां पर किया गया है? केरल राज्य में इसका उद्घाटन किया गया। 69 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो 69 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट फिल्म का जो अवार्ड है यहां पर रॉकेटरी the Nambi effect को मिला है। किसे मिला है? रॉकेटरी the Nambi effect को मिला है। 1954 से ये अवार्ड दिए गए हैं। अमनप्रीत सिंह ने आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में कौन सा मेडल भारत को दिलाया है? तो यहां पर अमनप्रीत सिंह की बात करें तो इन्होंने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है, ठीक है। भारतीय निशानेबाज अमनप्रीत सिंह बाकू अजरबैजान में ये चैंपियनशिप आयोजित की गई थी।
भारत की पहली लंबी दूरी की साइड स्विंग रिवॉल्वर का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है प्रबल। क्या नाम है इसका? इसका नाम है प्रबल। ये साइड स्विंग रिवॉल्वर, इसका नाम है प्रबल। भारत की पहली थ्री डी प्रिंटेड डाकघर का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो भारत की पहली थ्री डी प्रिंटेड डाकघर का उद्घाटन बेंगलुरु में किया गया है। कहां पर किया गया है? बेंगलुरु में किया गया है। भारत के रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी ने इसका उद्घाटन किया है। अनाहत सिंह ने एशियाई जूनियर स्क्वैश में कौन सा मेडल भारत को दिलाया है? Anahat Singh has won which medal in junior squash? तो दोस्तों अनाहत सिंह ने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है, ठीक है, कि अंडर 17 कैटेगरी में चीन के डलियान में चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। जॉन वॉर्नॉक किस कंपनी के संस्थापक थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो John Warnock was the founder of which company who has passed away? तो जॉन वॉर्नॉक अब हमारे बीच में नहीं रहे। ये एडोब के कौन थे? ये एडोब के थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रहा, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ है जिसके कमल के फूल की नई किस्म नीलंबो नमो 108 को डेवलप किया गया है? तो दोस्तों कहां पर है ये? लखनऊ में है। कहां पर है? लखनऊ में है ये, ठीक है। विश्व जल सप्ताह कब तक आयोजित किया जाएगा? When will world water week will be held? तो विश्व जल सप्ताह कब तक आयोजित किया जाएगा? 20 से लेकर 24 अगस्त के बीच में इसका आयोजन किया जाएगा। Okay, next question, chess world के फाइनल में पहुंचने वाले भारत के दूसरे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यह आर प्रज्ञान आनंद। पहले कौन थे? विश्वनाथन थे, और आर प्रज्ञानंद जो है ये पह, दूसरे खिलाड़ी बने हैं, ठीक है, आर प्रज्ञान आनंद। हाल ही में सीवीसी ने बैंक धोखाधड़ी पर सलाहकार बोर्ड का पुनर्गठन किया, इसके अध्यक्ष कौन है? तो दोस्तों इनका नाम है सुरेश एन पटेल। क्या नाम है इनका? सुरेश एन पटेल नाम है। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदला गया है, क्या कर दिया गया? What has been the name of Khelo India women's league changed? तो खेलो इंडिया वीमेंस लीग इसका नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग किया गया। क्या किया गया है? अस्मिता महिला लीग किया गया है। ई गवर्नेंस पर 26वां राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजित हुआ है, इसका आयोजन कहां पर हुआ है? तो इसका आयोजन दोस्तों इंदौर में किया गया। कहां पर किया गया है? इंदौर पर इसका आयोजन किया गया है। नेक्स्ट है बी ट्वेंटी समिट इंडिया 2023 कहां पर शुरू हुआ, जिसे बिजनेस ट्वेंटी भी कहते हैं, तो इसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ है। बी ट्वेंटी समिट इंडिया 2023 कहां पर शुरू हुआ है? यहां पर न्यू दिल्ली में शुरू हुआ है। किस राज्य में नाश्ता योजना को विस्तारित किया गया? In which state has the breakfast scheme been extended? तो ब्रेकफास्ट स्कीम तमिलनाडु राज्य में एक्सटेंड किया गया। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर है एम के स्टालिन, जिन्होंने मुफ्त नाश्ता योजना का विस्तार किया है। विश्व मच्छर दिवस When is World Mosquito Day celebrated? तो वर्ल्ड मॉस्किटो डे 20 अगस्त को मनाया जाता है और सर डॉक्टर रोनाल्ड रॉस के योगदान पर यह दिवस मनाया जाता है। दुती चंद पर कितने साल का प्रतिबंध लगा है? Dutee Chand has been banned for how many years? तो दुती चंद पर यहां पर बैन लगा है कितने सालों के लिए? तो यहां आप देख पा रहे हैं ये है चार सालों के लिए, फोर इयर्स के लिए दुती चंद पर बैन लगा है। कितने सालों के लिए? चार सालों के लिए इन पर बैन लगाया गया है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एथलीट हैं, भारतीय एथलीट हैं जो कि डोप टेस्ट में फेल हो गई हैं। सोलहवां खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर अंतरराष्ट्रीय ओलंपियाड में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक इसमें सेकंड है, दूसरी है भारत की रैंक। भगवान बिरसा मुंडा जुड़ाव योजना किस राज्य में शुरू की गई? Bhagwan Birsa Munda engagement scheme has been launch in which state? तो महाराष्ट्र राज्य में भगवान बिरसा मुंडा जुड़ाव योजना शुरू किया गया। ठीक है, नेक्स्ट है सीखो कमाओ योजना का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य में किया गया? तो सीखो कमाओ योजना का उद्घाटन मध्य प्रदेश राज्य में किया गया, एमपी में किया गया है सीखो कमाओ योजना का उद्घाटन। पिंक बॉलवॉर्म पंजाब में किसकी खेती को नुकसान पहुंचा रहा है? तो ये कॉटन की खेती को, कपास की खेती को नुकसान पहुंचा रहा है, इसको क्षति पहुंचा रहा है। दास व्यापार उसको खत्म करने की स्मृति के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो यहां पर ये देखें आप, तेईस अगस्त को मनाया जाता है। तेईस अगस्त को ही अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस जो है मनाया जाएगा, अंतरिक्ष दिवस मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, नौवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन का उद्घाटन कहां पर किया गया है? अगला प्रश्न ये रहा, तो ये उदयपुर में इसका उद्घाटन किया है। कहां पर? उदयपुर में सम्मेलन का उद्घाटन किया गया भारत के लोकसभा अध्यक्ष जो कि ओम बिरला जी हैं, इनके द्वारा किया गया है। अगला प्रश्न रहा, पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 में कौन सा राज्य सबसे पहले स्थान पर है? Which state has ranked first in nutrition awareness index 2023? तो दोस्तों पंजाब राज्य में, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब राज्य पोषण जागरूकता सूचकांक में सबसे पहले स्थान पर है। लड़ाकू विमान तेजस से किस मिसाइल का परीक्षण किया गया? Which missile has been tested from the fighter aircraft Tejas? तो दोस्तों यहां पर अस्त्र का टेस्टिंग किया गया है तेजस की मदद से, अस्त्र मिसाइल का टेस्टिंग किया गया, गोवा के तट पर किया गया है। हवा से हवा में मार करने वाली एक इंडिजीनियस मिसाइल है, स्वदेशी मिसाइल है। लास्ट क्वेश्चन ये रहा, किस राज्य के नंदयाला जिले में तिरपन सौ चौदह मेगावाट की तीन नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना की आधारशिला रखी गई? The foundation stone of three renewable energy project of 5314 megawatt has been laid in Nandyala district of which state? तो दोस्तों आंध्र प्रदेश में इसकी आधारशिला रखी गई है। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, जिन्होंने इसका फाउंडेशन स्टोन रखा है।
इन्फोसिस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? Who has become the brand ambassador of Infosys? तो देखिए राफेल नडाल, महिला कैटेगरी में ईगा स्वीटेक और मेल कैटेगरी में राफेल नडाल, मेल और फीमेल दोनों को चुना गया है, दोनों ब्रांड एम्बेसडर हैं। कोई कमेंट बॉक्स में लिखा हुआ था सर ये नहीं ये होगा, तो आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन होनी चाहिए तब आपको पता चलेगा, है ना। चलो दोस्तों आज का सवाल है females, uh, women's FIFA world cup 2023 का खिताब किसने जीता? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। 40 मिनट में हमने 120 प्रश्न किए हैं, 40 मिनट में 120 क्वेश्चन का कंप्लीट रिवीजन किया है। पहचानना है ये इमेज किस व्यक्ति की है और इनके बारे में आपको कमेंट बॉक्स पे बताना है। दोस्तों आपके लिए काम की बात यह है कि नाबार्ड ने एक वैकेंसी जारी की है। नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development, और इसमें 150 पद के वैकेंसी जारी की गई है। 21 से 30 साल के व्यक्ति भर सकते हैं। प्रीलिम्स होगा, मेंस होगा, इंटरव्यू होगा, बहुत बड़ी ऑफिशियल पोस्ट है। आप इस एप्लीकेशन को देख लेना, आपके काम की एप्लीकेशन होगी, आप भर देना। हर एग्जाम की देखो पढ़ना तो आपको चार विषय है, जीएस, मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश, ठीक है, और चार विषय पढ़ना है। बाकी हर एग्जाम दो, आपको कोई मतलब नहीं, आप एग्जाम दो, आपको नौकरी चाहिए बस, ठीक है। पढ़ते रहो, पेपर देते रहो, कभी रुको मत, है ना। और PDF के लिए Raja Gupta current affairs Telegram channel join कर लेना। पूरी दुनिया जानती है Raja Gupta current affair Telegram channel को, वहीं पर आपको PDF मिलेगी। अंजलि गर्ग, अभिषेक कश्यप, जूही सिंह, संगीता पाल, मेगाट्रॉन, राज भाई, तो कैसी रही क्लास आप लोगों की? तो कैसी रही क्लास दोस्तों? Sushmita Bhatt, thank you for joining us, thank you dear student, आप लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा ये घंटी वाला बटन दबा देना। देखो चैनल हमारा है ना, चैनल तो हमारा है, मेरा नहीं है, तो हमें इसको बढ़ाना चाहिए, हमें, हमें और आपको मिलके बढ़ाना चाहिए। और मैंने देखा इतने सारे बच्चे डेली पढ़ते हैं, वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वो लाल वाली बटन नहीं दबाते हैं। देखो लाल बटन वो आप लोगों ने वो धमाल मूवी में देखी थी ना, गोलमाल मूवी में क्या नाम था, हाँ उसमें था, उसमें बोलता ये बटन नहीं दबाना था, पर आपको ये बटन दबाना है, इससे सब्सक्राइब होता है और सब्सक्राइब होता है तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगी, और घंटी वाला बटन दबाओगे तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगी, फिर कहोगे ये क्लास छूट गई, ठीक है। तो वो दबाना है आपको ये बटन, और लाइक कर देना, शेयर कर देना। बहुत सारे तुम लोग क्या-क्या शेयर करते हो इंस्टाग्राम में मुझे सब पता है, है ना। अपने दोस्तों को बहुत सारे लोग लिखते हैं अगर आज ये शेयर नहीं किया तुम्हारे साथ ये हो जाएगा, तुम्हारे साथ वो हो जाएगा। मैं तो कभी बोलता नहीं हूँ, तुम शेयर करोगे तुम्हारे साथ अच्छा ही होगा, है ना।
<laughs> अच्छा, एक कल किसी लड़की ने कमेंट किया था, उसने लिखा सर अगर हम शेयर कर देंगे तो इतना अच्छा कंटेंट किसी और को पहुंच जाएगा, आप आ, मतलब एग्जाम में कंपटीशन बढ़ जाएगा। कंपटीशन हमारा किसी से नहीं है, कंपटीशन हमारा खुद से है भाई, है ना। मैं यहाँ तक की जर्नी खुद तय किया हूँ, आपको भी जर्नी खुद तय करनी पड़ेगी। किसी से कोई कंपटीशन नहीं भाई, कोई राजा गुप्ता नहीं हो सकता, कोई कोई एक्स वाई जेड कोई व्यक्ति नहीं हो सकता, ना मैं राजा गुप्ता हो सकता, ना मैं राज भाई हो सकता हूँ, ना मैं पलक हो सकता हूँ, ना मैं आ, संगीता पाल हो सकता हूँ, ना मैं अभिषेक हो सकता, ना मैं प्रियंका हो सकता। आप अभिषेक हैं, आप स्वाति हैं, आप विकेश हैं, आप सुष्मिता हैं, मैं राजा हूँ। हर व्यक्ति अपने आप में यूनिक है, उसको अपनी यात्रा तय करनी है, आगे बढ़ना है, मेहनत करनी है और फिर दुनिया में सफलता का परचम लहराना है। किसी से कोई कंपटीशन नहीं है, ठीक है। कंपटीशन खुद से है। Make yourself self improving, है ना। When you will improve yourself, then you will get a final result. If you will compare yourself with others, you will always be regretting, you will always be uh, desperate about the bad thing that is happening in your life, because everyone has its own journey. You have to enjoy your own journey. You are the rider of your own life. No one can ride your life. You are the responsible for your own life. Bye bye, चलो मिलते हैं। अच्छा एक चीज और, ये जो किंग सीरीज है ना भैया, किंग सीरीज अभी मैं थोड़ा सा रेस्ट ले रहा हूं, मैं किंग सीरीज साढ़े सात बजे लेकर के आऊंगा, सेवन थर्टी पर, ठीक है। थोड़ा आज डिले कर रहा हूं आधे घंटे, साढ़े सात बजे किंग सीरीज हो जाएगी, है ना, साढ़े सात बजे, सेवन थर्टी, सात बजे होती है, आधे घंटे थोड़ा डिले कर रहा हूं, है ना। Bye bye, thank you everyone.